अपने भाषिन में शामिल कर सकते हैं नमस्कार कोरोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या-क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देशवाशियों से प्रार्फना है कि ऐसे समय अपना ध्यान रखिए साथियों ये बात सही है कि अगर करोना से होने वाली मृत्यूदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिति में है समय पर किये गए लॉकडाउन और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक बन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में ला परवाई जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें ज़्यादा सतर्कता की जरुवत है तो ला परवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की ज़रुवत है विशेश कर गंटेन्मेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सारवजनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये 130 करोड देश वाच्चों के जीवन की रक्षा करने का भ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान नत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लोकडाउन के दोरान देश की सर्वोच्च प्राफिक्ता रही ऐसी स्थिती ना आए प्रधाउन की स्थिती ना आए